दिखजों का जिस तरह से जमावरा लगा हुआ है करहल में ब्रेह मंत्री वहाँ पर जाते हैं जीत के हुंकार भरते हैं आज खुद मुक्ष मंत्री योग्या दितनाती जाकर वहां से अखलेश रादव को हराने के बात कही है और बीजेपी जिस तरह का महौल बना रही है करहल में फिर आगे की रहा आपके लिए कितनी मुश्किल कितनी आसान क्या बोलेंगे इस पर आप समाजवादी पार्टी और उसके गडबंदन की उत्तर प्रदेश के 2022 के होने वाले विधान सुभा चुनाओं में आंधी चल रही है पहले चरण में 11 जिलों में 58 सीट दूसरे च चरणों में ही समाजवादी पार्टी उसका गडबंदन सतक पूरा कुर चुका है हम सो सिटे जी चुके हैं और यह सोला जिलों में अब 69 सिटों पर चुनाओं होने जा रहा है यहां पर भी हम पूरी तरीके से क्लीन स्वीप करेंगे करनोच भी जो है यह माना जाता था कि यह सीट जो है हमेशा सबाजवादियों की रही है लेकिन इसी करनोच सीट में हमने डिमपल यादव इन्ही अखलेस यादों के धर्म पत्नी याने मुलाइम सिंग के परिवार के लोग को हराया हमने फिरोजाबाद में अच्छा याद करहल में अखलेस यादों मुझे लगता है दौर कोई भी हो मुद्दा एक ही है उत्तर प्रदेश का बेजार बेरोजगारी और उस पर जब सवाल पूछो तो यह लोग जवाब नहीं देते हैं लेकिन चुनाओ के हारने की बॉखलाहट ना सिर्व भाजपा के केंद्र के श लाटरि में जटक रही ह। तिलोई से जो मंत्री है विदायक है वो क्या बोल रहे हैं दारी नोच कर छुटिया बना दूँगा ये उनकी भाशा है मैडम भदवर्या जी जो दकी विदाया वह करी नमक ले लिया राशन ले लिया वोट नहीं दे रहे हो अरे अपने घर से ठ और 80 करोन लोगों को आप इस कगार पर ले पहुँचे हैं कि वो फ्री का आटा और चावल आप से लेने पर मजबूर है गेहूं और चावल क्या बात करते हैं आप लोग ना आप इमानदारी से बेरोजगारी पर बात करना चाहते हैं महंगाई से आपने कमर तोड़ी हुई है और मुद्दो की बात करो तो इनकी भाषा शेली और उनकी बाते देख लिए जिसमिरती रानी जी गहीं तो थी कानपुर क्यों नहीं कर पाई रोड़ शो क्योंकि भीड़ी नहीं थी अमिछ शाजी ने क्या का वो वाइरल विडियो में अरे कमार है बंद करो रोड़ शो भ पूर कर दी है 47 सीट पर सिमट कर रहे गई है समाजवादी पार्टी और उनका गडबंदन अभी 47 सीट की लड़ाई लड़ रहा है और जो करहल की बात आपने कही है यही स्पी सिंग बगेल हैं जिन्होंने इनको फिरोदाबाद से भी हराया है इनको कन्नौज से भी हराया ह है और यह करहल में हराएंगे इसलिए क्योंकि मानी मुलायम सिंग को लेकर गए है इसलिए लेकर गए हैं कि पापा आप चलके माफी मांगे लोगों से पूरा मंत्री मंडल उतर जाए हमारे पास जन सेवक है ना भारती जनता पार्टी के पास करोड़ों मिंबर से 18 करोड़ सबस्ते हैं हमारा एक एक कारकरता समर्पित है देश के लोगों के लिए अभी योगी जी ने बड़ी इंट्रस्टिंग बात कही उन्होंने कहा कि वह श्रिपाल यादव को सीट पर खड़ा कर दिया या बैठा दिया अरे भाई योगी जी याद है आपको आपको तो पैदल दोड़ा दिया था पूर्वांचल एक्सप्रेस पे याद है योगी जी अगर आप देख रहे हो नहीं तो मोशिन रजा साब पहुचा देंगे पैदल दोड़ा दिया था मोधी जी ने उनको यह कोई चुनाव के मुद्दे होने चाहिए कि साब आप पुरानी पैंशल बहा जाए जाएंगी चुनाव के मुद्दे होने चाहिए कि यहां विवेक तिवारी को कोड़ ब्लड़ेड पुलिस मर्डर तो नहीं करेगी चुनाव के मुद्दे होने चाहिए कि पांच लाख रुपए का एनामी बदमाश हो गया है SSP भारती जनता पार्टी का मनिलाल पार् पार दिया और वह बूट्स लेकर ऊपर तक पहुंचाया आप सोचिए का मुलायम सिंग याद हो जब पिछला पार्लामेंट चुना हुआ तो कितने से जीते हैं मात्र 99000 से जीते हैं और भी हमारा साथ था तब इसके पहले वह तीन लाग से चाल लाग से जित रहे थे यह द विवाद दो देशों के बीच चल रहा है यूकरेन और रूस लेकिन इसमें जो बाकी बड़े देश हैं जैसी कि इंगलेंड हो गया अमेरिका हो गया इन सब की दिल्चस्पी भी बहुत ज्यादा नजर आती है और इसलिए अमेरिका की तरफ से और विटन की तरफ से बारब एक एक करके मैप से डीकोड कैसे हम इसे कर सकते हैं इस मैप में आप यूकरेन बॉर्डर पर रूसी सेना की तैनाती देख रहे हैं प्रैमिया बॉर्डर पर रूस की कम से कम 11 से 12 बटालियन तैनात है जोनबास पर भी 12 बटालियन के साथ रूस यूकरेन में घुसने के दस बटालियन ने मोच्चा संभाला हुआ है जो किसी भी वक्त यूक्रेन पर हमला कर सकती है सिर्फ अमेरिका नहीं यूक्रेन को भी पक्का यकीन हो चुका है कि रूस उस पर हमला करेगा लेकिन रूस का पहला हमला कैसा होगा और उसके निशाने पर क्या होगा इसको लेकर पर्शिमी खूफिया एगेंसियों ने पांच अंदाजे लगाएं पहला ये कि रूस यूक्रेन के बॉडर एरिया पावर स्टेशन्स और बड़े शहरों को निशाना बनाकर साइबर अटैक को अंजाम दे सकता है ताकि यूक्रेन का सिस्टम चर्मरा जाए ऐसी एक पिश्चाल में रूस कर चुका है दूसरा ये कि रूस बेलारूस की तरफ से घुसकर यूक्रेन की राजधानी कीव को खेरेगा और उसे अपने कब्जे में लेकर उसका कंट्रोल रूस समर्थक अलगाब बादियों के हाथों में दे देगा तीसरा ये कि रूस क्राइमिया को पानी की सप्लाइ रोक सकता है और नहर पर एक ब्रिज बना कर यूक्रेन में सेना की एंट्री करवा सकता है ऐसा ही एक ब्रिज रूस-बेला-रूस यूक्रेन बॉर्डर पर पहले ही बना हुआ हुआ है जिसका खुलासा सैटलाइट इमिज से हुआ उक्रेन पर-Rूस के पहले हमले की एक एहम लोकेशन यूक्रेन का इस्टन बॉर्डर हो सकता है, जहांसे यूक्रेन के बड़े शहर, पावर प्लांट्स और मिलिटरी बेस रूसी सेना के निशाने पर आ सकते हैं। पश्चिमी देशों के खुफिया इंपुट्स बताते हैं कि यूक्रेन बॉर्डर पर अभी भी रूस के करीब डेल लाक सैनिक और भारी संख्या में गोला बारू टैंक लड़ाकू विमान तैना थें, यानि यूक्रेन पर रूस के हमले का खत्रा तलने के बजाए अब ता जा रहा है